Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो कैसे हो आप सब? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं डाला मैंने, उसका रीज़न था थोड़ी सी तबीयत अच्छी नहीं चल रही थी इस वजह से, लेकिन आप लोगों की तैयारी मैंने पूरी करवाई थी और इसका रिजल्ट आप लोगों को मिला भी होगा। ये सोचिए, हमने 60 क्वेश्चन जो हम लोगों ने Test Series के माध्यम से किए थे, RBSE की 6 से 10 तक की complete हमने की थी, तो उससे सभी क्वेश्चन आए थे, लगभग सभी क्वेश्चन आए थे। अगर देखें तो 60 क्वेश्चन आपके sst के पूछे गए थे, जिसमें से 5 प्रश्न आपके शिक्षण विधियों के थे और 4 प्रश्न जो कि अलग से थे। ठीक है, बाकी पूरे के पूरे 51 क्वेश्चन आपकी RBSE की बुक में से थे जो हमने Test Series चलाई थी। तो आप लोगों का बिल्कुल भी लॉस नहीं हुआ है। जिन बच्चों ने ऐसे सोचा होगा कि हम लोगों ने Test Series जो है वो च-, मात्र 499 में हमने खरीदी है, या कई बच्चों ने यूट्यूब पर भी अच्छे से उनको लिखा भी था, तो सभी को फायदा हुआ है, किसी का कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो इसका दावा मैंने आपसे पहले भी किया था कि इससे बाहर आपका प्रश्न नहीं जाएगा। थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन वो बाहर से आ ही जाते हैं, जैसे कि अगर देखें कि एक क्वेश्चन आपका आया था कि पहली लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन थे। ठीक है, तो मैंने आपको ये चीज़ पहले बता ही दी थी कि सबसे पहले राष्ट्रपति कौन थे, वर्तमान में कौन है, पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, वर्तमान में कौन है। ये चीज़ तो आप लोग याद करके जाइएगा क्योंकि बुक में ये चीज़ नहीं मिल पाती है। इसके अलावा मात्र 3 क्वेश्चन आपके अलग से पूछे गए थे, तो सभी का paper बहुत अच्छा हुआ होगा। सभी ने 51 प्रश्न जो RBSE में से ही पूछे गए थे, सीधे छठी से लेकर 10वीं क्लास तक, तो उसमें से ही आपके 6 से 10 तक की बुक में से जो पूछे गए थे सभी ने सही किए होंगे, ऐसा मैं मानती हूँ। आप लोगों के बहुत मैंने test भी लिए, यहाँ तक कि hindi भी मैंने आप लोगों को RBSE की बुक से कराई थी, जो सभी प्रश्न वहीं से पूछे गए थे। तो आप लोगों को ये पता चल ही गया होगा कि मैंने 11th और 12th की बुक क्यों नहीं पढ़ाई थी, क्योंकि reet जो है वह 10th तक ही पूछा जाता। और अगर हम पटवार की बात करें, आरएएस की बात करें, तो आपको 11th 12th पढ़नी होगी, और जो कि मैं चैनल पर पढ़ाऊंगी। तो इसका थोड़ा सा एक दो दिन वेट करिए और फिर हम स्टार्ट होंगे, थोड़ी तबीयत भी ठीक हो जाएगी।
चलिए आज हम डिस्कस करेंगे जो आपका सोशल स्टडी का सामाजिक अध्ययन के 60 प्रश्न आए थे, उसमें से इक्यावन प्रश्न RBSE के बुक में से ही सिक्स से टेंथ में, में से ही आए थे, वो कौन कौन से थे और आप लोगों ने कौन कौन से सही किए हैं, तो आप लोग इनका मिलान करिएगा। देखिए इस खंड में कुल साठ प्रश्न थे। जिन अभ्यर्थियों ने इस विषय का चयन किया उन्हें सभी प्रश्न करना अनिवार्य था, सभी किए होंगे। <coughs> सॉरी 91 क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित सिंधु सरस्वती सभ्यता स्थलों में से कौन से पाकिस्तान में स्थित हैं। तो ये चीज बहुत अच्छे से आप लोगों ने कर ली होगी। तो यहाँ पर आंसर जो है वो क्या था, आप लोग मिलान करते जाइएगा। इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वह इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए 92 क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमने सिक्स से टेंथ तक बुक में भी किया था और हमने Rajasthan के जीके की जो बुक पढ़ी थी उसमें भी किया था। महान गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म Rajasthan के किस जिले में हुआ, तो आंसर क्या है, जालौर। ठीक है, भीलमाल होता तब भी आपका आंसर यही होता। नेक्स्ट देखिए 93 क्वेश्चन, वैदिक काल के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर बहुत अच्छे से हम लोगों ने देखा था, गृहस्थ आश्रम अन्य सभी आश्रमों का पोषक था, बिल्कुल। ग्राम के अधिकारी को ग्रामणी या ग्रामपति कहते थे, या ग्रामपति होता तब भी यही आंसर होता। व्यापारी वर्ग को विष कहते थे, तो ये गलत हो गया, यानी एक और दो सही है। तो यहाँ पर आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो थोड़ा सा फटाफट करेंगे। 94 क्वेश्चन देखिए, संत दरियाव जी द्वारा राम स्नेही संप्रदाय की शाखा कहाँ स्थापित की गई? तो कितनी बार ये क्वेश्चन हम लोगों ने किया, आंसर क्या है, रेण। नेक्स्ट है 95 क्वेश्चन, महावीर स्वामी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, तो देखिए ये तो महात्मा बुद्ध के बारे में है। उनके बचपन का नाम वर्धमान था, बिल्कुल यही आंसर जो है सही है। उनकी माता का नाम महामाया, ये भी महात्मा बुद्ध के बारे में है। वे जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, तो वो तो ऋषभ देव थे, आदिनाथ थे, तो ये नहीं है। तो केवल जो दो है वो सही रहेगा। ठीक है, तो इसका आप सही से देख लीजिएगा, इसका आंसर क्या है, केवल दो, यानी ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बांसुरी की तरह होता है? तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन आया था, इसमें अलगोजा जो है वह क्या है, बांसुरी की तरह होता है। नेक्स्ट 97 देखिए, यहाँ पर महाजनपद दिए थे, ये तो मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से कराया था। तो यहाँ देखना है कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो गांधार, इसकी तो तक्षशिला है, तो ये गलत हो गया। अंग की यहाँ चंपा होनी चाहिए, तो ये भी गलत हो गया। अवंती की उज्जैनी होनी चाहिए, ये भी गलत हो गया। कंबोज की राजपुर, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए, भंडदेवरा मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये हम लोगों ने RBSE की जो टेंथ क्लास की हम लोगों ने की थी Rajasthan का जीके, ठीक है, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था इसका आंसर। आंसर क्या रहेगा?
बारह। नेक्स्ट देखिए 99 क्वेश्चन आपका सही आंसर क्या रहने वाला है? चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उसने सेल्यूकस की पुत्री से विवाह किया, सही है। उसने अपने जीवन के अंतिम काल के बौद्ध धर्म स्वीकार किया था, गलत हो गया क्योंकि यहाँ तो उसने जैन धर्म स्वीकारा था। उसने अशोक को अपना उत्तराधिकारी बनाया था, ये भी गलत हो गया। तो उसने अशोक के बड़े भाई जो थे उनको बनाया था, तो यहाँ पर केवल एक जो है वो सही है। तो अशोक के अभिलेखों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अधिकांश अभिलेख प्राकृतिक भाषा में, बिल्कुल ठीक। अधिकांश अभिलेख ब्राह्मी लिपि में, बिल्कुल ठीक। तो ये तो किसी का गलत नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट देखिए, चोरी चोरा की घटना कब हुई? बिल्कुल इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, फरवरी 1922। तो ऐसा बताइए कौन सा क्वेश्चन है जो आप लोगों ने नहीं किया है? तो गलत तो किसी का नहीं गया होगा। पंडित हरिनारायण शर्मा को अलवर के किस शासक ने अपना सलाहकार नियुक्त किया था? तो ये तो जब प्रजामंडल आंदोलन लास्ट चैप्टर टेंथ का हमने देखा था RBSE का, तो पंडित हरिनारायण शर्मा कहाँ के थे? अलवर के, प्रजामंडल आंदोलन के दौरान, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन बी, जय सिंह, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यह किसने कहा धर्म मनुष्य के भीतर निहित देवत्व का विकास है, धर्म ना तो पुस्तकों में और ना धार्मिक सिद्धांतों में। तो ये स्टेटमेंट जो है ये बुक में था, लेकिन हम लोगों ने ये नहीं पढ़ा था, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाते तो कौन थे ऐसे जो ऐसा बोलते थे कि मनुष्य के अंदर ही देवत्व है, देवत्व का विकास है, धर्म ना तो पुस्तकों में और ना ही धार्मिक सिद्धांतों में। तो ऐसा कहने वाले कौन थे? बिल्कुल ऑप्शन सी है, स्वामी विवेकानंद। और देखिए अब कितना आसान सा प्रश्न आया, भारत के वंचित वर्ग का पहला कवि किसे कहा जाता है? रिपीट हुआ था दो तीन बार क्वेश्चन जो हमारी Test Series थी उसमें, तो आंसर बिल्कुल चौखा मिला रहेगा। नेक्स्ट 105 देखिए, औरंगजेब द्वारा जजिया कर लगाए जाने पर किस शासक ने पत्र लिखकर विरोध किया? तो देखिए राज सिंह, जसवंत सिंह, मान सिंह या दुर्गादास राठौर। तो यहाँ थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाते कि औरंगजेब के समय दो शासक हमने देखे, राज सिंह और दुर्गादास राठौर, इन, इन दोनों को ज्यादा हमने देखा था। यहाँ पर पूछा है शासक, ठीक है। तो अब दुर्गादास राठौर तो नहीं होंगे, तो आंसर क्या रहेगा? राज सिंह। डूंग जी व जवाहर जी ने किन राज्यों की सेना के विरुद्ध संघर्ष किया था? तो इसका आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल बीकानेर और जोधपुर। बहुत ज्यादा आसान प्रश्न जो है वो पूछे गए थे, आप लोगों का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं गया होगा, ऐसा मेरा मानना है। मैंने भी बहुत मेहनत की थी और आप लोगों ने भी साथ दिया था। निम्न में से किस क्रांतिकारी ने गिरफ्तारी से बचने के लिए अमरदास बैरागी का झज्जा नाम धारण किया? तो कौन थे? बिल्कुल जोरावर सिंह थे। <coughs> सॉरी। Rajasthan के किस क्रांतिकारी को तिहाड़ जेल में रखा गया? तो देखिए कौन थे? बिल्कुल इसका क्या आंसर रहने वाला है? गोपाल सिंह खरवा, ठीक है, तिहाड़ जेल में रखा गया था गोपाल सिंह खरवा। देखिए ये क्वेश्चन भी आप लोगों को मैंने कराया था। कोई ऐसा कौन सा क्वेश्चन था जो मैंने आप लोगों को नहीं कराया? तो जिनकी मैं बात करूँगी, तो एक क्वेश्चन हमने देख लिया स्टेटमेंट वाला था वो बिल्कुल अलग से जो मैंने नहीं करवाया था, एक वो था निम्नलिखित में से कौन सा हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के चंदावल दस्ते में शामिल था। अब जिस बच्चे ने बहुत अच्छे से याद किया था तो इसको तो एलिमिनेट भी कर सकता था बहुत आराम से। तो देखिए यहाँ पर चंदावल दस्ते में पूछा था, ठीक है। अब जो हकीम खां थे, हकीम खां थे वो हरावल दस्ते में थे। तो देखिए ऑप्शन जो फोर है वो देखिए चार नंबर किसमें है, तो यह हकीम खां जो चार नंबर है वो यहाँ पर नहीं होने चाहिए चंदावल दस्ते में। तो ये एक जो है क्रॉस हो गया अपने आप, यहाँ पर भी चार है, बी भी क्रॉस हो गया, तो सी और डी में से कोई हो सकता है। अब अब देखिए जो पुरोहित गोपीनाथ हैं ये थे चंदावल दस्ते में, तो एक नंबर जो है वो किसमें है, सी में है या डी में? तो बिल्कुल डी में है, तो यहाँ दो से ही पता लग गया सही आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन डी होगा एक दो तीन पांच। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस छतरी को शेखावटी की सबसे बड़ी छतरी माना जाता है? तो कितना आसान सा क्वेश्चन आया है यहाँ पर, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए, राम गोपाल पोद्दार की छतरी या गोपाल सिंह की छतरी। तो आंसर तो रहने वाला है ऑप्शन ए, राम गोपाल पोद्दार की छतरी। नेक्स्ट देखिए, दुर्गादास राठौड़ की छतरी किस राज्य में है? कितनी बार ये क्वेश्चन हुआ, ठीक है, रट गया होगा आप लोगों को, फटाफट से देखते ही आपने ऑप्शन लगाया होगा, मध्य प्रदेश उज्जैन में, ठीक है, शिप्रा नदी के किनारे। नेक्स्ट देखिए, चावंड चित्रकला शैली का विकास किस क्षेत्र में हुआ? Rajasthan के जीके में से आया आपका, मेवाड़ बिल्कुल राइट था इसका। श्रीमती किशोरी देवी किस किसान आंदोलन से संबंध रही? तो देखिए कहाँ से रही थी, सीकर से। कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो मैंने नहीं कराया है या आप लोगों ने Test Series में नहीं देखा। बजट्टी नामक आभूषण शरीर के किस भाग में धारण किया जाता है? तो बजट्टी जो है वो कहाँ धारण किया जाता है? गले में। नेक्स्ट देखिए, एडवर्ड थॉर्नडाइक को शिक्षा मनोविज्ञान में किस सिद्धांत के लिए जाना जाता है? तो मैंने आप लोगों को बोला कि अलग से चार क्वेश्चन थे, तो एक हमने स्टेटमेंट वाला देखा, एक ये, ये जो साइकोलॉजी का क्वेश्चन था जो कि sst में पूछ लिया गया। तो ये जो क्वेश्चन है इसको ही भी मैंने अलग से माना है यहाँ sst में। तो थॉर्नडाइक ने क्या दिया था? सीखने के सिद्धांत, ठीक है, ऑप्शन सी रहेगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तावित राष्ट्रीय आकलन केंद्र को क्या नाम दिया? तो देखिए इसका आंसर जो है वो राइट है ऑप्शन डी परख, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है वह अलग से है, ये मैंने आप लोगों को Test Series में नहीं करवाया था। Rajasthan में उच्च प्राथमिक विद्यालयों में कल्प CALP कार्यक्रम का आरंभ कब हुआ? तो इसका आंसर क्या रहेगा? 2004 और 2005। ये भी मैंने आप लोगों को नहीं कराया था, ठीक है। तो जो लोग मैंने आप लोगों को नहीं कराया था वो मैंने आपको बता दिया। तो एक दो क्वेश्चन तो हो ही जाते हैं एग्जाम में, कोई भी सटीक ऐसे नहीं बोल सकता है कि आप लोग अगर 60 करके आए हैं तो 60 में से 60 आपको यहीं से मिलेंगे, लेकिन 60 में से 51 क्वेश्चन, 60 में से इक्यावन क्वेश्चन आप लोगों को RBSE की हूबहू यहाँ से उठकर ही आ गए हैं, तो आप लोगों के बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तावित उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा कब घोषित किया गया? तो बिल्कुल ऑप्शन सी राइट है।
छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शिक्षा के अधिकार को किस मौलिक अधिकार का भाग बनाया गया? तो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है यह, ऑप्शन ए, स्वतंत्रता का अधिकार। नेक्स्ट देखिए, भारत में लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण का अधिनियम कब बनाया गया? तो यहाँ पर दो ही थे, तो आप लोग कंफ्यूज हुए होंगे ऑप्शन बी और डी में। तो यहाँ पर आंसर जो है ऑप्शन बी रहेगा 2012। ये भी मैंने आप लोगों को करवाया था। नेक्स्ट, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए बहुत अच्छे से आप लोगों ने देखा होगा, 25 जनवरी, किसी का गलत नहीं गया होगा। भारतीय संविधान की किस जिस सूची में कृषि और सिंचाई को शामिल किया गया वह कौन सा है? तो देखिए कृषि और सिंचाई जो है वो राज्य सूची का विषय है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय का स्थान दिया गया? तो क्या आप लोगों ने ये क्वेश्चन नहीं किया था? बिल्कुल किया था, आप लोगों ने बहुत अच्छे से याद करके गए थे। और ये आंसर आपका 129, अनुच्छेद एक सौ उनतीस, ऑप्शन ए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति में संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है? तो बिल्कुल ऑप्शन ए है 53। तो यहाँ पर कंफ्यूज तो वैसे ही नहीं होना था क्योंकि अनुच्छेद बावन और तिरपन राष्ट्रपति के बारे में ही है, ठीक है, तो राष्ट्रपति के पद के बारे में। तो ये ऑप्शन जो ए है 53, ये तो वैसे ही आप लोगों ने देख के ही लगा लिया होगा कि या तो बावन होता या तिरपन होता, बावन दिया नहीं है तो तिरपन होगा। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अध्याय दो के में जिसके गठन का प्रावधान है वह है, तो यहाँ क्या है? ग्राम सभा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, राज्य विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों का मनोनयन किया जाता है? तो कितना आसान सा क्वेश्चन आया, एक बटे छह, ठीक है। राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों का मनोनयन किया जाता है? एक बटे छह। नेक्स्ट देखिए, अब ये क्वेश्चन जो है ये मैंने आप लोगों को नहीं कराया, लेकिन मैंने आप लोगों को सूचना दे दी थी कि प्रथम और वर्तमान ये आप लोग याद करके जाइएगा। स्वतंत्र भारत की पहली लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे, तो कौन थे? यहाँ आंसर रहेगा अनंत शयनम अयंगर। नेक्स्ट देखिए 128, भारत में मतदान के दौरान मतदान केंद्र पर मतदाता रजिस्टर का प्रभारी कौन होता है? तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? पीठासीन अधिकारी। अब इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे भी डाउट है कि इसमें द्वितीय मतदान अधिकारी हो सकता है, लेकिन ऑप्शन डी जो है वो मैं अभी लगाकर चलूँगी, ठीक है। तो एक क्वेश्चन जो है वो आप लोग साइड में रखिएगा, बाकी जब बिल्कुल सटीक आपकी आ जाएगी Answer key तो उससे आप मिलान करिएगा। एक क्वेश्चन जो है वो मेरी तरफ से आप साइड में रखिएगा। किस शासन प्रणाली में कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है? तो कितना आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन ए संसदीय सरकार। तो मेरे द्वारा देखिए आप लोगों को बिल्कुल वास्तविक जो चीज होती है, जो कि मैंने देखी है और जिसको मैंने भी अप्लाई किया है, वही मैंने आप लोगों को करवाई है। मैंने बिल्कुल भी आप लोगों को बड़ी कोचिंग की तरह इतना ज़्यादा नहीं करवाया जिससे कि आप लोग वहाँ परेशान हों और उनको लर्न भी ना कर पाएँ।
तो आप लोग इतना अच्छा रिस्पॉन्स देंगे, दिया भी होगा, और आप लोग कमेंट बॉक्स में ये भी बताना है आप लोगों को कि sst में आप लोगों के कितने नंबर आए हैं, क्योंकि मुझे भी जानना है कि बच्चों ने तैयारी जो है वो बिल्कुल बहुत अच्छे से की थी, किस किस के मार्क्स जो हैं वो इतने आए हैं। तो RBSE में से जब इक्यावन प्रश्न आए हैं तो आपके साठ में से पचास नंबर तो सभी के आए ही होंगे। <coughs> सॉरी, निम्न में से कौन सा ज्ञान उद्देश्य का उदाहरण है? यह शिक्षण विधियों से है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा परिभाषित करना। अगर आता परिभाषा की व्याख्या करना तो यह आंसर नहीं हो पाता, ठीक है। लेकिन एलिमिनेट कर सकते थे हम, व्याख्या करना ज्ञान उद्देश्य का नहीं है, रचना करना भी नहीं है, विश्लेषण करना भी नहीं है, तो यही बचता है परिभाषित करना। पाठ्यक्रम के जिस सिद्धांत में करके सीखने पर बल दिया जाता है, तो कितना आसान है कि करके सीखना, ये किस पर बल दिया जाएगा, करने पर दिया जाएगा, क्रिया का सिद्धांत। उत्तरी गोलार्ध में व्यापारिक पवनों के प्रवाह की दिशा होती है। ये सर ने आपको बहुत अच्छे से ग्लोब आप लोगों को दिखाकर इसमें पीपीटी पर और फिर आप लोगों को इतने अच्छे से समझाया था, किसी ने बच्चे ने भी गलत नहीं किया होगा। यहाँ उत्तरी गोलार्ध का पूछा है, तो उत्तरी गोलार्ध में जो दिशा क्या होगी, उत्तर पूरब से दक्षिण पश्चिम। तो यहाँ पर वैसे ही गलत कर सकते थे आप, बी और सी तो आप वैसे ही गलत देखते ही कर देते, ठीक है। सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य अधिकतम दूरी कहलाती है। तो देखिए आप लोग कितनी छोटी क्लास का, सिक्स क्लास का, सिक्स क्लास के चैप्टर में से क्वेश्चन है। तो यहाँ आंसर बिल्कुल ऑप्शन सी है, अपसौर, ठीक है। और अगर यहाँ पर निम्नतम दूरी पूछता तो होता उपसौर। खाद्य श्रृंखला में चूहा जिस श्रेणी में आता है वह क्या है? तो बिल्कुल ऑप्शन ए रहेगा, प्राथमिक उपभोक्ता। तो आप लोगों ने ये क्वेश्चन भी पढ़ा था क्योंकि सर ने आप लोगों को ये भी बहुत अच्छे से बताया था। नेक्स्ट देखिए 135 है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में पवन की दिशा घड़ी की सुई की दिशा में होती है। दक्षिणी गोलार्ध में चक्रवात में पवन की दिशा घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होती है, या पृथ्वी की सतह पर चक्रवातों में पवनों की दिशा घड़ी की सुई की दिशा और घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होती है, दोनों ही दिशाओं में होती है। या पृथ्वी की सतह पर चक्रवातों में पवनों की दिशा केवल घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होती है। तो बिल्कुल कॉमन सेंस का क्वेश्चन था। आप लोगों ने अगर ऐसे सर्कल गोला बनाया होगा और उसके बाद उष्णकटिबंधीय, ठीक है, शुष्क कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, शीत कटिबंधीय, इस तरीके से लिखकर अगर आप लोगों ने ये किया होता, ये आंसर आपका बहुत ज्यादा अच्छे से गया होगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
136 देखिए, निम्न में से किस दशक में भारत में नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई? तो ऑप्शन नंबर बीस का सही होगा। नेक्स्ट देखिए 137 कौन सा लोहा इस्पात कारखाना भारत में सर्वाधिक पुराना है? तो बिल्कुल कितना आसान सा है ये क्वेश्चन, टिस्को। क्योंकि देखिए टिस्को के बाद इसको आया 1907 में तो टिस्को आया था, उसके बाद देखिए इसको आया, फिर सेल जो है 1973 में आया, ठीक है। और ये वी आई एस एल मुझे याद नहीं आ रहा है शायद, तो आंसर जो है वो ऑप्शन ए, ए ही होगा। नेक्स्ट देखिए 138 दी गई भू आकृतियों का उत्तर से दक्षिण दिशा में अव्यवस्थित का सही क्रम है। तो देखिए बुक में हूबहू इसी तरीके से बनाया हुआ है, भाबर, तराई, खादर और डेल्टा, ठीक है, ऑप्शन डी। 139 देखिए, भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो देखिए जिप्सम देख लीजिए, या अगर कृषि में देखें तो सरसों देख लीजिए तो नंबर वन है, सीसा जस्ता देख लीजिए या तांबा देख लीजिए तो भारत में rajasthan का नंबर वन स्थान आता है, तो आंसर ए होगा। rajasthan वासी हैं तो इतना सारी चीजें आप लोगों को पता होगी। तो देखिए जास्कर नदी का उपयोग सिंचाई और विद्युत उत्पादन हेतु किस प्रदेश में किया जाता है? तो यहाँ भी आप अरुणाचल प्रदेश तो क्रॉस कर देते, यहाँ पर तो नहीं होता क्योंकि ट्रांस हिमालय जो है वहां पर जास्कर नदी जो है वहां पर बहती है, तो अरुणाचल प्रदेश नहीं होगा, सिक्किम भी नहीं होगा। यहाँ पर अगर आप देखते तो सी और डी में आप लोगों को कंफ्यूजन रहता, लेकिन आंसर होगा लद्दाख। सौ टापुओं का शहर rajasthan के किस जिले में स्थित है? बहुत ही आसान क्वेश्चन आया, बांसवाड़ा। rajasthan की निम्न में से कौन सी जनजाति को भारत सरकार द्वारा आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया गया? तो देखिए ये मैंने आप लोगों को कितने अच्छे से करवाया था, किसी का गलत नहीं गया होगा, किसी ने भी मेरी उम्मीद को नहीं तोड़ा होगा, क्योंकि देखिए भील जो है वो सबसे प्राचीन थी, ठीक है, मीणा जो सर्वाधिक rajasthan में ये सर्वाधिक है जनजाति, ठीक है, और ये जो सहरिया है यही इसका सही आंसर है, जिसे भारत सरकार द्वारा आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया गया। Rajasthan में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन कौन सी है? तो देखिए इतने आसान आसान से प्रश्न आप लोगों के आए हैं, किसी के गलत नहीं हुआ होगा। जयसमंद झील। नेक्स्ट है rajasthan भारत में निम्न में से कौन सी फसल का सर्वाधिक उत्पादक करता है? तो देखते ही लगा दिया होगा, सरसों। नेक्स्ट देखिए अध्यापन कक्ष में पृथ्वी की आकृति को समझाने का सबसे साधन क्या है? तो इससे तो आप खुद ही देख लेते हैं कि अगर आप टीचर बने geography के और पृथ्वी की आकृति को आपको बच्चों को समझाना है तो आप मानचित्र, चार्ट, रेखाचित्र या ग्लोब किसका यूज करेंगे? बिल्कुल ग्लोब का यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्नोत्तर तकनीक सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में काफी प्रभावी हो सकती है, क्योंकि यह सुनिश्चित करती है कि तो देखिए कैसे हो सकती है सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में प्रभावी? तो देखिए विद्यार्थियों की परीक्षा में बेहतर प्रत्युत्तर देने की क्षमता, विद्यार्थी कक्षा में अच्छी तैयारी के साथ आते हैं, शिक्षार्थियों द्वारा सक्रिय भागीदारी, एक अधिक अनुशासित कक्षा कक्ष। तो यहाँ पर देखिए प्रश्नोत्तर तकनीक है, प्रश्न पूछा जा रहा है, तो प्रश्न पूछे जाएँगे तो जो बच्चा है वो तो बोलेगा ही और टीचर जो है वो क्वेश्चन पूछेगा, तो शिक्षार्थियों द्वारा सक्रिय भागीदारी इसका सही आंसर होगा। इंश्योरेंस शब्द, इंश्योरेंस शब्द का प्रयोग होता है, तो देखिए इंश्योरेंस और इंश्योरेंस, आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है वो मैंने आप लोगों को दिया था, आप लोगों ने किसी ने भी गलत नहीं किया होगा। इसका आंसर क्या था? जीवन बीमा, ठीक है। निम्नलिखित में से जिला स्तर पर उपभोक्ता विवादों का निपटारा कौन करता है? तो देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन आया, जिला फोरम। हमारे देश का केंद्रीय बैंक है, कितना, ये भी कितना ज्यादा आसान है, भारतीय रिजर्व बैंक। ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो मैंने आप लोगों को नहीं कराया? तो अब कई बच्चे बोल रहे थे कि मैम आप तो इलेवेंथ नहीं पढ़ा रहे हो, ट्वेल्थ नहीं पढ़ा रहे हो, हमारा क्या होगा? तो मुझे पता है क्योंकि आप लोगों के जो एग्जाम होते हैं उनको मैं काफी सालों से देख रही हूँ, समझती हूँ। Rajasthan राज्य सहकारी बैंक का मुख्यालय स्थित है, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दो में ही आप लोगों को सहकारिता या सहकारी बैंक दो में ही होता कि ऑप्शन बी जयपुर होता या अजमेर होता, आंसर रहेगा जयपुर, ठीक है, जयपुर में है मुख्यालय। तो जिन बच्चों को क्वेश्चन paper बहुत आसान लगा, तो ऐसा नहीं है क्वेश्चन paper आसान आया था, आप लोगों ने सिक्स से टेंथ तक की इतने ज्यादा अच्छे से कवर की, इतने ज्यादा अच्छे से आप लोगों ने test दिए, जो भी मैंने आप लोगों से लिए, कम से कम दो तीन बार test लिए हैं। Test Series में हर एक क्वेश्चन जो है वो मैंने डाला, आप लोगों ने इतने अच्छे से याद किया उनको, इसीलिए आपको ये क्वेश्चन बहुत आसान लगे। यदि आप सिक्स से टेंथ तक की RBSE नहीं पढ़ते और बड़ी कोचिंग में जाकर और इतना ज़्यादा सिलेबस आप पढ़ते तो इन छोटे-छोटे क्वेश्चन पर आप बिल्कुल ध्यान नहीं देते। तो मुझे ऐसा लगता है कि आगे से आप लोग इस चीज़ को अच्छे से समझ गए होंगे कि इनसे बड़े एग्जाम की यदि आप तैयारी करते हैं तो सॉरी अगेन, अगर आप इनसे बड़े एग्जाम की तैयारी करते हैं तो केवल और केवल ऑथेंटिक बुक का ही सहारा लेंगे, ठीक है। तो जो बच्चे और एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आप लोगों को कौन सी बुक पढ़नी है, नंबर आपके sst में कितने आए हैं और आप लोग किस किस की तैयारी आगे करना चाहते हैं। क्योंकि ऐसा नहीं है कि इस एग्जाम में आप, इस एग्जाम को आपने बहुत अच्छे से दे लिया, बहुत अच्छे मार्क्स आ गए, अब आप पढ़ाई छोड़ देंगे। पढ़ाई नहीं छोड़नी है आपको। अब सेकंड ग्रेड की, फर्स्ट ग्रेड के आप लोगों के एग्जाम होंगे, फॉर्म जल्दी ही आ जाएँगे, आप लोग उसकी तैयारी करिए। पढ़ाई बीच में छोड़ देने से सभी चीज़ें बेकार हो जाती है, इतनी ज़्यादा मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी। मेरा सजेशन यही है आप लोगों के लिए, पढ़ाई रेगुलर हमेशा होनी चाहिए जब तक आप सफलता आपके हाथ में ना आ जाए।
आपके जिस दिन हाथ में आ गया कि हाँ आपकी नौकरी लग गई है, आपने ज्वाइन कर लिया है, उस दिन मानिएगा कि आप लोग सक्सेस हो गए हो। इसीलिए जब तक पढ़ाई नहीं छोड़नी है, जब तक आपकी बिल्कुल अच्छे से और तरीके से आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर ना आ जाए, ठीक है। तो चलिए, ये मेरा एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो थोड़ा सा तबीयत जो है वो मैं जल्दी ही सही करके और आप लोगों तक वीडियो पहुँचाने आऊँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.